आज सबसे पहले आपसे एक सवाल पूछता हूं, पूरी दुनिया में सबसे कट्टर क्रिकेट टीम किस देश की है? आप में से ज्यादातर लोग यही कहेंगे कि पाकिस्तान की क्रिकेट टीम सबसे कट्टर है, और यह बात सही भी है, और यह बात एक बार फिर से साबित हो गई है। और वो कैसे साबित हुई? पाकिस्तान के एक पूर्व क्रिकेट खिलाड़ी हैं अब्दुल रजाक, आपने नाम सुना होगा। उन्होंने भारतीय अभिनेत्री ऐश्वर्या राय के बारे में एक बहुत ही अभद्र और आपत्तिजनक टिप्पणी की है पाकिस्तान टीवी पर एक प्रोग्राम के दौरान। आज बड़ा सवाल यह है कि पाकिस्तान के क्रिकेट खिलाड़ी धर्म को लेकर तो बहुत ही कट्टर हैं ही, वो अपने धर्म को मैदान तक अपने साथ लेकर चलते हैं, लेकिन महिलाओं के बारे में भी वो इतने कट्टर क्यों हैं? आज आपको बताएंगे कि अब्दुल रज्जाक ने ऐश्वर्या राय के बारे में क्या कहा, क्यों कहा और पाकिस्तान के क्रिकेट खिलाड़ी इतने ज्यादा कट्टर क्यों होते जा रहे हैं। इसके बाद आपको गाजा के एक अस्पताल में लेकर चलेंगे और अस्पताल के नीचे आतंकवादियों के अड्डे का लाइव सबूत आज आपको दिखाएंगे। और आज जो वीडियो हम आपको दिखाने वाले हैं उससे यह साबित हो जाएगा कि गाजा में जितने भी अस्पताल हैं उन सब के नीचे तहखाने बने हुए हैं, उन तहखानों में आतंकवादी रहते हैं, उनके हथियार हैं। और आज जिस तहखाने की तस्वीर हम आपको दिखाएंगे जो अस्पताल के नीचे है, उसी तहखाने में हमास के आतंकवादियों ने इजरायल के बंधकों को रखा था, जिसमें महिलाएं भी थीं और छोटे-छोटे बच्चे भी अस्पताल के नीचे उसी तहखाने में रखे गए थे। तो ये हमास के आतंकवादियों के खिलाफ अब तक का सबसे बड़ा लाइव सबूत आज आपके टीवी स्क्रीन पर होगा। इसके बाद टेक्नोलॉजी के बारे में आपको बताएंगे। पोलैंड में एक कंपनी ने एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के रोबोट को अपना सीईओ बना दिया है। ये एक महिला रोबोट है और ये इस कंपनी की सीईओ बन गई है। अब आप सोचिए, लोग कहते थे कि जो रोबोट्स हैं वो इंसानों की नौकरियां ले लेंगे, और आज हम आपको ये बताएंगे कि अब रोबोट्स किसी बड़ी कंपनी के सीईओ भी बन सकते हैं। ये महिला रो, रोबोट कैसे उस कंपनी के मीटिंग्स में हिस्सा लेती है, कैसे उस कंपनी को चला रही है, ये सब आज आपको बताएंगे। और आखिर में कोलंबिया दुनिया का पहला ऐसा देश बन गया है जो अपने देश में एंटी जंक फूड कानून लेकर आया है। और उनके देश में जो जंक फूड है, जो अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड है, उस पर अब बड़ा भारी टैक्स लगेगा और वो अपने देश के लोगों को चाहते हैं कि वो इस तरह का जंक फूड ना खाएं। क्या आप जानते हैं भारत में बासठ परसेंट आबादी अनहेल्दी है और यह संख्या हो गई लगभग सतासी करोड़, यानी सतासी करोड़ लोग हमारे देश में अस्वस्थ हैं। और ये सब लोग अनहेल्दी इसलिए हैं क्योंकि इनको लाइफस्टाइल डिजीजेस हैं।
और इनमें से बड़ी संख्या में ऐसे लोग हैं जो गलत खान पान की वजह से अनहेल्दी हो गए हैं। तो क्या समय आ गया है कि भारत में भी अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड्स और एंटी जंक फूड कानून लाने का समय है? यानी हमें भी अपने देश में जंक फूड पर जबरदस्त टैक्सेशन कर देनी चाहिए और अपने लोगों को कहना चाहिए कि वो इस तरह का खाना ना खाएं। ये एक बहुत बड़ी खबर है और ये जो जंक फूड वाली जो खबर है ये आपके बच्चों को और आपके घर में सभी को देखनी चाहिए। और ये खबर आज हम आपको दिखाएंगे ठीक साढ़े नौ बजे। तो मिलते हैं आज रात 9 बजे Black and White में Aaj Tak पर।